तो भाई श्रीमान देखते हैं कितना याद है आपको, कितना भूल गए हो, है ना। यूनिट याद कर ली जो उसके संबंध में थी ना, मैंने बोला था कि ये आपके पास ऑलरेडी हैं, तो वो तो होंगी ही। जैसे एक हेक्टेयर में कितने मिलीमीटर होते हैं और इस वो कितने गज होते हैं, ये सब। हम्म देखो वो भी करना है, उनसे भी कोई ना कोई जो क्वेश्चन है वो आ जाता है। तो जब क्वेश्चन आने की जहाँ भी पॉसिबिलिटी हो तो उसको हमें छोड़ना नहीं है, ठीक। अब मैंने इसलिए नहीं यहाँ बोला कि फिर से अनावश्यक वो टाइम जाए, रटने वाला काम है, उसमें कुछ ऐसा होता नहीं है कि आ, समझाने जैसा कुछ है नहीं। जो समझाने वाले टॉपिक है साइंस के, वो मैं सब एक्सप्लेन आपको यहाँ कर दूंगा। समझाने वाले टॉपिक जो थे हम कल देख रहे थे wave यानी तरंग। तो सबसे पहले ये बता दो कि तरंग जो wave है वो कितने प्रकार की होती है, रिवीजन कर लेते हैं। दो प्रकार की तरंगें होती हैं, एक कौन सी थी? मैकेनिकल थी, यांत्रिक तरंगें थी। दूसरी कौन सी थी? नॉन मैकेनिकल थी, गैर यांत्रिक तरंग। मैकेनिकल तरंग की कैसे डेफिनेशन करेंगे या उसको हम कैसे समझा सकते हैं किसी को? करेक्ट है ना, उसके लिए हमें किसी ना किसी माध्यम की आवश्यकता होती है। विस्थापन ना बोल के इसको बोलेंगे संचरण के लिए, या इसके एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए, प्रोपेगेशन के लिए कोई ना कोई माध्यम चाहिए। माध्यम चाहे ठोस हो, चाहे गैस हो या द्रव हो, अगर कोई माध्यम नहीं है तो ये नहीं चलेंगी। नॉन, इसका कोई उदाहरण, मैकेनिकल wave का कोई एग्जांपल दे सकते हो उदाहरण? ध्वनि तरंगे, sound wave मैकेनिकल wave का है। फिर मैकेनिकल wave के नेचर भी बताए थे, दो प्रकार के होते हैं, एक लॉन्गिट्यूडनल और दूसरी होती है ट्रांसवर्स। यानी लॉन्गिट्यूडनल को कहा जाता है अनुदैर्ध्य तरंग और दूसरी वाली को क्या बोलते हैं? अनुप्रस्थ। अनुदैर्ध्य तरंग के संचरण की दिशा में वाइब्रेशन होता है और अनुप्रस्थ में उसके लंबवत होता है। नॉन मैकेनिकल wave वे wave होती हैं जिनके संचरण के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, इनको बिना माध्यम के ही हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेज सकते हैं, ठीक है। तो उनको हम क्या कहते हैं? उनको नॉन मैकेनिकल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो होते हैं, इसके बारे में हमने देखा था। अब इन्हीं तरंगों के कुछ हमने बेसिक प्रॉपर्टीज देखी थी। सबसे पहले हमने यहाँ पर देखा था कि जो तरंग है उसमें क्या आएगा, एम्पलीट्यूड, आयाम की बात की गई थी ना, और प्लस ये यहाँ पर आपको बताया था कि इनका स्पेक्ट्रम जो है वो भी रट लेना। तो एम्पलीट्यूड यानी कि आयाम क्या होता है, तो आयाम को कैसे समझा था कि maximum displacement of the vibrating particle on either side from the equilibrium, यानी किसी भी तरंग के माध्य से दोनों दिशाओं में होने वाला अधिकतम विस्थापन। विस्थापन किसका हो रहा है? माध्यम के कणों का। तो यहाँ जो आएगा उसे हम आयाम कहते थे। जैसे इस डायग्राम में अगर हम देखें तो आयाम हमें ये दिखाई देता है, ठीक। इसके बाद इसे हम लेटर ए से रिप्रेजेंट करते हैं। ये क्यों महत्वपूर्ण था इसको आगे हमने समझा था, क्योंकि इसकी वजह से लाउडनेस जो है ना, कि कोई आवाज हमें कितनी तेज और कितनी धीमे सुनाई देती है, ये सब कुछ डिपेंड करता है किस पर, आयाम पर निर्भर करता था। नेक्स्ट पॉइंट फिर हमने इस पर डिस्कस करा था वेवलेंथ। वेवलेंथ यानी कि जैसे तरंग दैर्ध्य कहते हैं, तो तरंग दैर्ध्य यानी कि ये क्या था कि कोई भी wave जो है उसके पास वाले जो उसके एडजेकेंट हैं उन शीर्ष यानी टॉप जहां पर है, या उनके पास वाले दो गर्त यानी दो एडजेकेंट क्रस्ट और ट्रफ के बीच की जो दूरी होती है उसको क्या कह देते हैं, उसे उसकी तरंग दैर्ध्य के नाम से जानते हैं। इसे लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं। इसका भी रीजन है वेवलेंथ, ये भी चलेगा। फिर उसके बाद तीसरा बताया था इसमें जिसे हमने आवृत्ति के नाम से जाना था कि आवृत्ति क्या होता है, फ्रिक्वेंसी। एक सेकंड में किसी बिंदु से कितनी तरंग गुजर जाती है, या number of cycle per second के नाम से इसे हम जानते हैं कि एक सेकंड में कितने चक्र बनते हैं, उसे हर्ट्ज से रिप्रेजेंट करते थे। ये तीन बेसिक प्रॉपर्टी थी। उसके बाद मैंने यहाँ आपसे कहा था कि कम से कम इसमें कुछ चीजें रटने की हैं, रट लेना। जैसे विजिबल लाइट की मैं आपसे बात करूं, उसकी फ्रिक्वेंसी या वेवलेंथ क्या रटी आपने, कुछ रटी कितना, हर्ट्ज से लेकर, हाँ बिल्कुल, ये कम से कम रटने वाले पॉइंट थे कि भाई इसको तो हमें रटना ही पड़ेगा और कोई विकल्प हमारे सामने इसका है नहीं, तो ये जरूर आपको रट लेना चाहिए, ठीक। साथ ही साथ ये भी बोला था कि विजिबल लाइट के एक साइड में अल्ट्रावायलेट मिल जाता है, परावैगनी, एक तरफ इंफ्रारेड। यहाँ पर गामा रेज से अगर हम चलना स्टार्ट करें, लास्ट में कहाँ चले जाते हैं, रेडियो wave की ओर। रेडियो wave की खासियत ये रहती है कि इसकी फ्रिक्वेंसी तो लो हो जाती है लेकिन वेवलेंथ ज्यादा हो जाती है, यानी वेवलेंथ और फ्रिक्वेंसी का अपोजिट रिलेशन था। गामा रेज जो है उसके साथ दूसरी कहानी हो जाती है कि उसकी जो तरंग दैर्ध्य है वो कम हो जाती है और इसकी जो आवृत्ति है यानी फ्रिक्वेंसी है वो बढ़ जाती है। तो पहले हमने ये सब चीजें देखी थी। उसके बाद फिर अगला पॉइंट हमने स्टार्ट किया था sound wave के गुणों को समझने के लिए, sound wave की जो अपनी properties रहती हैं। तो sound wave यानी ध्वनि तरंगें ये कैसी थी, ये मैकेनिकल थी यानी यांत्रिक तरंगें थी। यांत्रिक तरंगें थी तो इसका मतलब ये हुआ इनको संचरण के लिए माध्यम चाहिए। ठोस में सबसे तेज गति से चलती हैं, उससे कम द्रव में और उससे कम गैस में। यदि वैक्यूम ले लिया जाए तो वहां पर इनकी स्पीड जीरो हो जाती है, वहां नहीं चलती है। मानवीय जो ईयर है, मानवीय जो कान है, उसमें हम कितनी फ्रिक्वेंसी की साउंड सुन पाते हैं, तो उसे हम ऑडिबल वेव्स कहते थे। 20 से लेकर के 20,000 हर्ट्ज तक की आवृत्ति की जो साउंड है वो हम सुन पाते हैं। इससे अधिक वाली को क्या बोलते हैं? अल्ट्रासोनिक बोलते हैं। मोर देन 20,000 यानी 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा वाले को अल्ट्रासोनिक, और 20 हर्ट्ज से कम वाली को हम इंफ्रासोनिक कह देते हैं। अब इसी में फिर आता था नेक्स्ट पॉइंट कि साउंड की जो स्पीड है वो कितनी रहती है, तो 332 मीटर प्रति सेकंड होती है ड्राई एयर में, शुष्क हवा में। फिर पिच की बात हुई थी कि पिच क्या होता है और फ्रिक्वेंसी से ये कैसा संबंधित है। पिच या तारत्व, तो तारत्व क्या था? किसी भी ध्वनि का उसकी पतला या भारी होना, यानी श्रिल या ग्रेव होना, ये डिपेंड करता था पिच पर। उदाहरण के रूप में हमने मेल और फीमेल वॉइस को लिया था, मच्छर के भिनभिनाने की आवाज, शेर के दहाड़ने की आवाज को लिया था। तो जितनी ज्यादा फ्रिक्वेंसी होगी आवाज उतनी पतली होती जाएगी, और जितनी जो फ्रिक्वेंसी की जो वैल्यू है वो कम होगी, आवाज उतनी ज्यादा भारी होती जाएगी। ये सब पॉइंट जो थे वो हमने लिए थे। नेक्स्ट अगला पॉइंट क्या था? लाउडनेस की बात कर रहे थे, यानी तीव्रता, इसे डेसिबल में मापते हैं। तो लाउडनेस से क्या संबंध था कि आयाम से ये डायरेक्ट रिलेट करती थी। एम्पलीट्यूड यदि ज्यादा है, अधिक है, तो फिर उसकी आवाज की जो लाउडनेस है वो तेज हो जाएगी। ठीक, सामान्य हम बातचीत करते हैं तो उसमें लगभग 30 डेसिबल का साउंड होता है। नेक्स्ट फिर तीसरा प्रॉपर्टी उसमें थी क्वालिटी के एक जैसे मतलब अलग अलग सोर्सों से साउंड निकले, उनकी लाउडनेस बराबर हो, तब भी हम उसमें अंतर कर पाते हैं। तो ये किस वजह से? उसे हम गुणता की वजह से कर पाते थे। फिर इको साउंड जो था, जिसे प्रतिध्वनि कहते थे, वो समझ लिया था कि इको साउंड में यानी श्रोता और परावर्तक सतह के बीच में अगर दूरी है तो कितनी होना चाहिए? श्रोता और परावर्तक सतह के बीच में कम से कम 17 मीटर की दूरी होना चाहिए, तब हमें इको साउंड सुनाई देता है। और टोटल जो sound wave है वो कितनी दूरी ट्रेवल करती है? 34 मीटर कम से कम, है ना। तो उसका फॉर्मूला वो निकाल के सॉल्व कर दिया था। तो इको साउंड तक जो है हम कल कंप्लीट कर चुके। यहां तक अगर कोई डाउट है तो आप जरूर पूछ लो, किसी भी तरीके का कोई भी डाउट है तो जरूर पूछ लो।
चलो फिर इसके आगे बढ़ते हैं। इंटरफियरेंस ऑफ sound. इंटरफियरेंस का मतलब होता है व्यतिकरण, यानी ध्वनि का व्यतिकरण। ये क्या, कौन सी घटना है, एक्सप्लेन भी करते जाएंगे, आप साथ में चाहो तो नोट भी करते जाना। कि जो sound wave है, sound wave यानी कि ध्वनि तरंगें कहीं पर मिलती हैं, तो मिल, जब ये आपस में मिलती हैं तो ये क्या करती हैं, अपनी ऊर्जा को पुनर्वितरित करती हैं, रीडिस्ट्रीब्यूशन करती हैं, यानी ऊर्जा का आदान प्रदान करती हैं। तो उस आदान प्रदान की वजह से क्या होता है कि कहीं पर हमें ध्वनि ज़्यादा तेज सुनाई देने लगती है और कहीं पर ध्वनि हमें कम सुनाई देती है। इस घटना को ही हम ध्वनि का व्यतिकरण कहते हैं, है ना। तो ये कैसे इनकी मीटिंग होती है, क्या फिनोमेना है, तो ये मान लेते हैं कि कोई भी wave जो है, sound wave है, मान लो हम कोई एक तरंग जो है वो ऐसे करके लहराते हुए चल रही है, हालांकि sound wave ऐसे नहीं चलती है, उसका नेचर अलग, लेकिन हमने समझने के लिए। अब ये जो sound wave है, इसका ऊपर की ओर जो उठा हुआ हिस्सा है, इसे हम श्रृंग कहते हैं या शीर्ष कहते हैं, और नीचे जो धंसा हुआ हिस्सा है उसे हम गर्त या ट्रफ कहते हैं। अगर ऊपर वाले हिस्से से जो दूसरी तरंग टकराती है वो ऐसे ही इसके ऊपर आकर के मिल जाए, यानी समान कला में, समान कला के ऊपर वाले हिस्से के साथ ऊपर वाली तरंग आ जाए, नीचे वाले से नीचे। जैसे मान के चलो ये मेरा हाथ है, अब इस हाथ का ये अंगूठा इधर है, उंगलियां इधर है। मैं अगर अपने दूसरे हाथ को इसके ऊपर रखता हूं तो अंगूठा अलग हो जाता है ना। अगर मैं ऐसा रख लेता हूं तो ये क्या हो गया, एक, एक के ऊपर दूसरा अंगूठे ने मतलब हाथ ने कवर कर लिया, सुपर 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 इम्पोज हो गई। तो यहाँ क्या बोलते हैं कि ये समान कला में, सेम फेज में है, ऐसे समझ लो। इस डायग्राम में आपको देखने को मिल जाएगा कि जब कोई तरंग है, अब ध्यान से देखना इस वाले डायग्राम को, ये और इसके नीचे ठीक ये वाला डायग्राम, कि ये दो तरंगें आपस में एक दूसरे से मिलती हैं, यानी इस ऊपर वाले हिस्से ने इसके ऊपर अगर इसको रख दें तो ये ढक देगी, कवर कर देगी ना, है ना। ये इसके ऊपर आ जाएगा, ये इसके ऊपर आ जाएगा, अपर पार्ट अपर पार्ट के पास, लोअर पार्ट लोअर पार्ट के पास आ जाएगा। तब ऐसी स्थिति में ये दोनों तरंगें अपनी एनर्जी को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, रीडिस्ट्रीब्यूट करेंगे, और रिजल्ट क्या मिलता है कि अभी जो एम्पलीट्यूड हमें यहाँ दिख रहा था, आयाम इस तरंग का, वो कितना था, तो ठीक, और इस वाली तरंग का आयाम ये इतना था, चाहे ऊपर वाले हिस्से को माप लो चाहे नीचे। तो नई कंडीशन बनी, नई कंडीशन ये बनती है इस जगह। यहां पर आयाम आप देखोगे, इस आयाम की लंबाई मतलब आयाम की जो वैल्यू है जस्ट डबल हो गई ना, दोगुनी हो गई ना पहले की तुलना में, ठीक है। तो ये जो दोगुनी वैल्यू हुई वो कैसे हुई उसको हमें समझना है। यहां क्या हो रहा है, अब डेफिनेशन ये बनती है कि अगर दो तरंगें, दो ध्वनि तरंगें समान कला में और समान आयाम एक ही पॉइंट पर मिलते हैं तो वह अपनी ऊर्जा को पुनर्वितरित कर लेते हैं। इस घटना को हम ध्वनि का व्यतिकरण या इंटरफेरेंस कहते हैं। रिजल्ट ये मिला कि अगर वह समान कला में मिलते हैं तो इसे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बोलते हैं, यानी इसे कहते हैं संपोषी व्यतिकरण, अगर समान फेज में मिलते हैं, जो कि इस पहले केस में हो रहा है कि ऊपर वाले हिस्से ने नीचे वाले, नीचे वाली wave को कवर कर लिया। उल्टा भी हो सकता है। उल्टे हिस्से को समझने के लिए ऐसा समझ लो कि ये जो तरंग थी इसके ऊपर जो दूसरी तरंग आती है वो ऐसे नहीं आ रही है, यहां अपर पार्ट के साथ ये इस दूसरी तरंग का निचला वाला हिस्सा जुड़ेगा और इसके निचले वाले हिस्से के साथ इस तरंग का ऊपर वाला हिस्सा, यानी यहाँ अपोजिट फेज है, विपरीत कलाएं हैं। तो विपरीत कलाओं के कारण प्रभाव क्या होगा कि इस तरफ एक बस कुछ भी नहीं, एक सीधी लाइन बस मात्र खींची हुई है। वो ऐसा किस कारण से हुआ था, तो हम ऐसे समझ लेते हैं कि इसमें ये इतना गड्ढा था, इस ऊपर वाली तरंग ने इस पूरे गड्ढे को भर दिया, इसमें ये गड्ढा था, ये वाली पूरी मिट्टी आपने इसमें पलट दी, यानी पूरा एक समतल फ्लैट एरिया बनके तैयार हो गया। तो रिजल्ट क्या मिलता है, रिजल्ट ये मिलता है कि यहाँ जो इंटरफेरेंस हुआ इसे हम बोलते हैं विनाशी व्यतिकरण या डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो जब समान फेज में मिले तो उसे संपोषी व्यतिकरण कहा जा रहा है, अपोजिट में मिले तो उसे विनाशी व्यतिकरण कहा जा रहा है। रिजल्ट क्या हो रहा है कि इस पहले के केस में जो है वो एम्पलीट्यूड जस्ट डबल हो गया है, यानी आयाम दोगुना हो जाता है। आयाम जब बढ़ जाता है तो प्रभाव क्या पड़ता है साउंड पर, तीव्रता बढ़ जाती है ना। शुरुआत में हमने देखा था लाउडनेस ये किस पर निर्भर करती है, आयाम पर निर्भर करती है। आयाम अधिक है, एम्पलीट्यूड ज्यादा है तो साउंड कैसी है, तेज सुनाई देगी, और आयाम कम है तो साउंड कैसी है, कम सुनाई देगी। इधर वाली sound wave के आयाम जो थे वो कम थे, इसकी तुलना में यहाँ अब हमें दोगुनी आवाज सुनाई देगी। यानी ऐसे पॉइंट, मान लो कोई लाउड स्पीकर बज रहा है, तो उसकी sound wave जो है निकलती हैं। अब किसी एक पॉइंट पर अलग अलग डायरेक्शन से आने वाली sound wave मिल जाती है, टकरा जाती है। इस पोजीशन में टकराएंगी तो वहां पर हमें ज्यादा साउंड सुनाई देगा। और यहाँ दूसरी कंडीशन में क्या हो रहा है, यहाँ आयाम जीरो हो गया। जब आयाम जीरो हो गया यानी लाउडनेस क्या हो जाएगी, जीरो। यहाँ कोई भी आवाज सुनाई नहीं देती है। तो पहले फेनोमेना कहलाती है संपोषी व्यतिकरण और दूसरी कहलाती है डिस्ट्रक्टिव या विनाशी व्यतिकरण। इसके उपयोग कहाँ देखने को मिलते हैं, तो ये समुद्र में ये घटना होती है। जो शिप होते हैं उनके सायरन आवाज करते हैं तो कुछ स्थानों पर ऐसा होता है कि आवाज बहुत तेज सुनाई देती है और कहीं पर बिल्कुल भी उसकी साउंड सुनाई नहीं देती है। तो यह घटना क्या कहलाती है, ध्वनि का व्यतिकरण कहलाती है। तो इसको लिख लो एक पूरी लाइन में, जब दो ध्वनि तरंगें समान कला और ऐसा लिखो, जब समान कला और समान आयाम की दो ध्वनि तरंगें किसी बिंदु पर आपस में मिलती हैं, किसी बिंदु पर आपस में मिलती हैं, तो वह अपनी ऊर्जा को पुनर्वितरित कर देती हैं। इसे व्यतिकरण कहते हैं, इंटरफेरेंस कहते हैं। और यही घटना लाइट में भी होती है। व्यतिकरण, इंटरफेरेंस दो प्रकार का, एक हो गया संपोषी और दूसरा विनाशी। ये क्वेश्चन मुख्य परीक्षा में भी पूछा जा सकता है कि ध्वनि के व्यतिकरण को समझाइए, एक्सप्लेन कीजिए, तो उसमें डायग्राम भी काम आएगा और ये दोनों आपको बताने पड़ेंगे कि कंस्ट्रक्टिव में जब समान फेज में मिलते हैं और डिस्ट्रक्टिव में जब विपरीत कला में मिलते हैं। संपोषी का प्रभाव आवाज बढ़ जाएगी और विनाशी का प्रभाव आवाज कम हो जाएगी, विलुप्त हो जाएगी। नेक्स्ट आता है जिसे कहते हैं रेजोनेंस, अनुनाद और इसके एप्लीकेशन। रेजोनेंस या अनुनाद थ्योरी पढ़ें उसके पहले एक एग्जाम्पल है जीता जागता, आप सबने देखा सुना होगा। ये कहा जाता है कि जब कोई आर्मी की टुकड़ी है और पलटन किसी ब्रिज को अगर पैदल पार करती है तो कदम ताल करते हुए नहीं करती है, यानी जैसे लेफ्ट राइट एक साथ नहीं करते हैं कि सब जैसे परेड में चलते हैं, मार्च करते हुए आगे नहीं बढ़ते हैं।
वहां पर वो नॉर्मल निकलते हैं। ऐसा क्यों किया जाता है? कहा जाता है कि अगर वो वहां पर भी परेड करते हुए चढ़े चलेंगे तो उस ब्रिज के टूटने का खतरा होता है, ब्रिज टूट जाएगा। तो इसके पीछे कौन सी थ्योरी काम करती है, कौन सा साइंस काम करता है? तो इसका सीधा सा संबंध है कि कोई भी वस्तु जो है उसकी अपनी एक नेचुरल फ्रिक्वेंसी होती है, आवृत्ति, या उसके अपने नेचुरल कंपन होते हैं। ब्रिज भी आपने देखा होगा वो वाइब्रेट होता है। तो अब ये उसके अपने कंपन थे, ऊपर से कोई वस्तु उस पर है उसके अपने वाइब्रेशन है, दोनों अगर सिमिलर हो गए, है ना, बराबर हो गए, उसकी फ्रिक्वेंसी और ऊपर से जो भी वस्तु है उसकी फ्रिक्वेंसी, तो उसका प्रभाव क्या होगा कि अब उसके वाइब्रेशन और बड़े हो जाएंगे ना। तो वाइब्रेशन यानी आयाम बढ़ जाएगा, आयाम जब बड़ा हो जाएगा तो उस वस्तु के टूटने का खतरा हो जाता है। बस इसी घटना को क्या कहते हैं, अनुनाद कहते हैं। लिखो, यदि, या ये तो लिखा हुआ है, क्यों लिखते हो, आपके पास उसमें सारा लिखा हुआ है। तो if the frequency of imposed periodic force is equal to the natural frequency of body, यानी किसी भी वस्तु की जो स्वाभाविक आवृत्ति है उसके ऊपर यदि उस पर हम कोई बल लगाते हैं उसकी फ्रिक्वेंसी के बराबर हो, तो परिणामी जो कंपन होते हैं वो बहुत अधिक आयाम के होते हैं। आप बस में बैठे हो, आपने महसूस किया होगा कि बस की जैसे जैसे बस चलना शुरू करती है तो उसकी खिड़कियों पर जो शीशे हैं वो वाइब्रेट होना शुरू होते हैं, खड़ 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 खड़, लेकिन टूटते नहीं है। और कभी ऐसी सिचुएशन आती है कि वो टूट जाते हैं, जबकि किसी ने उस पर हथौड़ा नहीं मारा, किसी ने कोई पत्थर नहीं फेंका। तो वो जो स्पीड जब चलती है तो कई ऐसी सिचुएशन या कुछ ऐसी स्थिति बनती है कि वो स्पीड की वजह से उसका जो वाइब्रेशन हो रहा था उसकी फ्रिक्वेंसी मैच हो गई, तो अब उसके कंपन बड़े बड़े हो गए तो वो क्रैक हो जाती है। इसका सिंपल सा ये है। नेक्स्ट आता है अगला, जिसे हम बोलते हैं डिफ्रैक्शन ऑफ sound, ध्वनि का विवर्तन, है ना। डिफ्रैक्शन को कहते हैं विवर्तन। ये क्या घटना होती है, तो यहाँ पर दो महिलाओं को देख करके इस डायग्राम में हम समझ सकते हैं, दो लड़कियां जो हैं आपस में बातचीत कर रही हैं इस तीसरी के बारे में। ये एक्स है, ये वाई है और ये जेड है। अब ये तीसरी के बारे में कुछ बुराई कर रहे हैं या कुछ भी इनकी चर्चा हो रही है। ये दीवार है, इधर भी दीवार है और यहाँ पर ये जो गेट है वो खुला हुआ है, ठीक है। अब ये बातचीत कर रहे हैं तो यहाँ से sound wave जो है वो जनरेट हो रही है, चारों तरफ फैल रही है, चारों दिशाओं में जा रही है, पूरे रूम में। रूम के बाहर जाने का ये दरवाजा है, ये जो दीवार है ये पूरी इतनी इस तरीके से बनाई गई है कि कोई भी साउंड दूसरी तरफ नहीं गुजर सकती, है ना, इतनी फुल साउंड प्रूफ बनाई गई है। लेकिन चूंकि ये डोर ओपन है, जब हम दरवाजा ओपन कर देते हैं तो sound wave उस दरवाजे से बाहर जाएगी।
लेकिन यहाँ हो क्या रहा है कि sound wave दरवाजे से बाहर जाएगी तो इसको ऐसे स्ट्रेट चले जाना चाहिए, दरवाजे ने तो उतना ही हिस्सा दिया ना चलने के लिए। लेकिन हो क्या रहा है कि आप इस डायग्राम में देख रहे हो कि sound wave इसके इधर इधर भी फैल रही है, यानी सिर्फ दरवाजे के उस रास्ते को फॉलो ना करके वो उसके दूसरी दिशा में भी फैलती हुई जा रही है। तो बस इस फैलती हुई घटना को ही हम क्या कहते हैं, डिफ्रैक्शन ऑफ sound कहते हैं। ये कब होता है? ये कुछ कंडीशन में होता है। कंडीशन समझ गए ना कि घटना क्या है। फिनोमेना ये है कि जो sound wave है, sound wave किसी किनारे पर, ये किनारा ही तो हुआ दीवारों का, किसी किनारे से टकरा करके मुड़ जाती है, बेंड हो जाती हैं। किसी विशेष कंडीशन में ये घटना होगी, हमेशा नहीं होगी। तो वो कब बेंड हो जा रही हैं वो हम देख लेते हैं, समझ लेते हैं। इसके लिए क्या है कि wavelength of sound is of the order of one metre. ध्वनि तरंग जिसकी तरंग दैर्ध्य एक मीटर की रेंज में हो, है ना, ऑर्डर या कोटि जिसे कहते हैं या रेंज कहते हैं, एक मीटर की अगर कोटि में है, रेंज में है, बीच में कोई बाधा आती है तो उस बाधा से टकरा करके वह उसके किनारों से मुड़ जाती है और आगे बढ़ जाती है। तो यहाँ जो दीवार की चौड़ाई थी वो कुछ इसी रेंज की थी, तो जो sound wave आई इससे टकरा करके ये मुड़ करके बढ़ जाती है। प्रकाश में भी ये घटना होती है। प्रकाश को हम क्या कहते हैं कि सीधी रेखा में चलता है, स्ट्रेट लाइट में चलता है ना, स्ट्रेट लाइन में चलेगा। लेकिन यदि आप कोई चाकू लो नुकीला या ब्लेड लो और किसी जहाँ से ऐसा सोर्स जिससे लाइट आ रही है और उसके सामने लगाओगे तो आप देखोगे कि उसके किनारों से प्रकाश थोड़ा मुड़ जाता है। इस घटना को हम कहते हैं डिफ्रैक्शन ऑफ sound, यानी कि ध्वनि का क्या कहलाएगा, विवर्तन। पाँच नंबर में ये प्रमुख रूप से पूछा जा सकता है। ओके, इसमें कोई डाउट हो तो if an obstacle of that range appears in the path of sound, sound deviates at the edge of obstacle and propagates forward. लिख दो, यदि ध्वनि तरंगों की वेवलेंथ या तरंग दैर्ध्य एक मीटर की कोटि की या परास की है तो उनके रास्ते में कोई रुकावट आती है तो उसके किनारों से ध्वनि तरंगें मुड़ करके आगे बढ़ जाती। इस घटना को प्रकाश का, प्रकाश नहीं, इस घटना को ध्वनि का विवर्तन कहते हैं, डिफ्रैक्शन ऑफ sound. अगली घटना है जिसे डॉपलर इफेक्ट के नाम से जानते हैं, डॉपलर प्रभाव के नाम से जानते हैं। डॉपलर एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने इस घटना को बताया था। वो बताते हैं कि ऑब्जर्वर यानी स्रोत और श्रोता दोनों के बीच में यदि तुलनात्मक आपेक्षिक गति हो तो वहां पर जो साउंड है उसमें अंतर आ जाता है। इसको ऐसे समझ लो कि ये एक लड़की है, इस डायरेक्शन में वो चल रही है, लड़की का डायरेक्शन है लेफ्ट हैंड की ओर, एक एम्बुलेंस अपना सायरन बजाते हुए वो लड़की की ओर जा रही है। दोनों अपोजिट डायरेक्शन में गति कर रहे हैं। एम्बुलेंस अपना सायरन बजाते हुए लड़की की साइड में और लड़की घूमते हुए, चलते हुए, दौड़ते हुए उस एम्बुलेंस की साइड में जा रही। एम्बुलेंस का जो सायरन है उसकी आवाज इस लड़की को सुनाई दे रही है, वह आवाज उसे उसकी ओरिजिनल आवाज की तुलना में अधिक सुनाई देगी। ऐसे समझ लो कि सायरन की आवाज तो कांस्टेंट है, एम्बुलेंस में जो सायरन लगा है उसकी आवाज जो भी है, मान लेते हैं कि उसकी जो साउंड है 80 डेसिबल निकलती है। अब 80 डेसिबल चूंकि वो इलेक्ट्रिक डिवाइस है, मशीन है, तो उसमें तो अंतर आएगा नहीं कि मशीन थक गई तो आवाज कम हो गई, मशीन ने खा पी लिया तो आवाज तेज हो गई, वो तो कांस्टेंट उतना ही सायरन आवाज निकालेगा। अब इस लड़की को क्या होगा कि जब यह दोनों एक दूसरे की ओर गति कर रहे हैं तो लड़की को जो साउंड सुनाई देगा वो 80 डेसिबल से ज्यादा सुनाई देगा। यानी साउंड कितना जनरेट हो रहा है, ओनली 80 डेसिबल, जितनी आवाज आ रही है 80, उसको सुनाई दे रहा है 80 से अधिक। अब इस दूसरी पिक्चर में आप देखो कि एम्बुलेंस ने लड़की को पार कर लिया, वो दूसरी डायरेक्शन में चली गई और लड़की इसी डायरेक्शन में चले जा रही, यानी है ना, दोनों रिलेटिव मूवमेंट कर रहे हैं। अब ऐसी स्थिति में क्या होगा, इस लड़की को दूर जाती हुई एम्बुलेंस की आवाज कम सुनाई देगी। जब पास में आ रही थी तो ज्यादा सुनाई दे रही है, दूर जा रही है तो कम सुनाई दे रही है, पास आने पर तेज सुनाई देती है, ये नेचुरल है, लेकिन ओरिजिनल से ज्यादा क्यों सुनाई दे रही है, 80 डेसिबल से अधिक क्यों सुनाई दे रही है? कि निकल तो 80 रही थी पर उसको मोर देन 80। इस घटना को कहते हैं डॉपलर इफेक्ट। ऐसा लाइट के साथ भी होता है, है ना। तो relative motion between source and observer of sound, श्रोता, श्रोता यानी सुनने वाला और स्रोत के बीच आपेक्षिक गति हो तो आपेक्षिक गति हो तो ध्वनि कम या अधिक सुनाई देती है। नीचे लिख लेना, यदि एक दूसरे की ओर आते हैं तो अधिक सुनाई देगी और एक दूसरे से दूर जाते हैं तो कम सुनाई देगी। इस घटना को डॉपलर इफेक्ट कहते हैं। इसका रीजन है फ्रीक्वेंसी में चेंज हो जाना। ठीक है, तो आपेक्षिक गति होगी तभी, अगर एक खड़ा हुआ है अपनी जगह, मूवमेंट नहीं कर रहा है, एम्बुलेंस उसकी ओर आ रही है, तो फिर ये 80 डेसिबल से ज्यादा नहीं सुनाई देगा। क्लियर है ना ये? Very good. लाइट में ये कैसे काम करता है? लाइट में काम करता है कि कोई इंजन है अपनी लाइट जला रहा है, या कोई कार है लाइट जलाते हुए आपकी ओर आ रही है, आप उसकी ओर जा रहे हो, तो उसकी इंटेंसिटी, तीव्रता आपको अधिक सुनाई देगी। और अगर पीछे जा रही है, आप भी पीछे जा रहे हो, तो कम कम दिखाई देगी, सुनाई नहीं देता है, लाइट दिखाई देता है। तो ये हो गया डॉपलर इफेक्ट। नेक्स्ट है जिसे हम बोलते हैं मैक नंबर या मैक संख्या। ये भी महत्वपूर्ण है, आ सकता है ऑब्जेक्टिव में तो आ ही सकता है। तो मैक संख्या, भारत एक मिसाइल बना चुका है ब्रह्मोस। नाम इसका दो देशों की नदियों के आधार पर है, ब्रह्मपुत्र और मस्कवा, यानी भारत और रूस का ये कम सम्मिलित परियोजना है, कंबाइंड प्रोजेक्ट है। तो इसकी जो स्पीड है उस स्पीड को मैक नंबर में भी बताते हैं, इसे सुपरसोनिक बोलते हैं ना। तो अब ये मैक नंबर जो है ये किसी फ्लाइंग ऑब्जेक्ट की स्पीड बताता है, उड़ने वाली वस्तु की गति को बताता है। और उड़ने वाली वस्तु की गति से मतलब ऐसा नहीं कि सामान्य जैसे पक्षी उड़ रहे हैं, वो नहीं, बहुत तेज गति से उड़ने वाली चीजों की गति को मापने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। तो ये निकालते कैसे हैं? ये एक प्रकार का रेशियो है, अनुपात है कि ऑब्जेक्ट की स्पीड हवा में किसी वस्तु की स्पीड पता कर लो और उसको डिवाइड कर देते हैं किससे, साउंड की स्पीड से। तो साउंड की स्पीड हमें मालूम है कि 332 मीटर है। अब मान लेते हैं कि कोई एयरक्राफ्ट है, वो कितनी स्पीड से चल रहा है, वो 400 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से चल रहा है। तो ये तो हवा में उसकी स्पीड हो गई 400, और वायु की यानी हवा की स्पीड, इसकी साउंड की स्पीड 332, 400 में 332 का आप भाग दे दोगे तो ये 1 पॉइंट कुछ आएगा, एक से ज्यादा हो जाएगा ना। तो ये जो नंबर निकल के आता है बस इसी को हम मैक संख्या या मैक नंबर के नाम से जानते हैं।
अब इनके आधार पर इनका नामकरण कर दिया कि मान लेते हैं ये मैक नंबर वन यानी कि एक से कम आया। वो कैसे आया कि कोई एयरक्राफ्ट है या कोई भी ऑब्जेक्ट है 200 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से हवा में उड़ान भरता है, तो 200 मीटर, ये 200 उसका हो गया और साउंड की स्पीड 332 है। 200 को अगर हम 332 से भाग देंगे तो पॉइंट से शुरुआत होगी, यानी ये वैल्यू जो है एक से कम है ना। तो जब एक से कम होती है तो इसे हम क्या बोलते हैं, सबसोनिक कहा जाता है, यानी इसको हम बोलते हैं सबसोनिक स्पीड। यदि यह एक के बराबर है, इक्वल टू वन, वो कैसे होगा जब साउंड की स्पीड से उड़ान भर रहा हो, उसकी भी 332 मीटर पर सेकेंड हो, तो इसे ट्रांससोनिक बोल देते हैं। और यदि एक से ज्यादा है तो उसे हम सुपरसोनिक कह देते हैं। इसका मतलब है साउंड की तुलना में, में कई गुना ज्यादा हो सकता है, और कई गुना में अगर पांच से भी ज्यादा है, यानी ऐसा समझ लो कि लगभग 1700 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से कोई वस्तु उड़ान भरती है, तो 1700 में 332 का अगर आप भाग दोगे तो ये 5 पॉइंट कुछ निकलेगा, यानी 5 से ज्यादा निकलेगा, तो इसे हम हाइपरसोनिक नाम देते हैं। तो ये चार पॉइंट याद कर लेना, मोर देन 5 मैक नंबर हो तो उसे हाइपरसोनिक बोलते हैं, अगर एक से ज्यादा है और 5 तक है तो उसे सुपरसोनिक कह देते हैं, और एक के बराबर है तो ट्रांसोनिक, एक से कम है तो उसे सबसोनिक अवश्रव्य कह देते हैं। तो ब्रह्मोस जो है वो सुपरसोनिक में आती है। एक एयरक्राफ्ट बनाए थे अमेरिका ने, कॉन्कॉर्ड करके जिसे बोलते थे, उनकी स्पीड सुपरसोनिक वो हाइपरसोनिक के आसपास थी, लेकिन वो कुछ कारणों से बंद कर दिए गए। तो ये मैक नंबर याद हो जाएगा। इसी साउंड से संबंधित एक और आ जाता है जिसे हम प्रघाती तरंग कहते हैं, शॉक वेव्स बोलते हैं, यानी प्रघाती तरंग। तो प्रघाती तरंग क्या होते हैं, ये कैसे काम करते हैं? हम अक्सर कभी महसूस करते हैं कि तेज कोई एयरक्राफ्ट उड़ता हुआ जाता है और फिर अचानक से धमाके की आवाज आती है, कोई बम फोड़ दिया गया हो, खिड़की दरवाजे भी हिलने लगते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? वहां पर कोई बम नहीं फोड़ा जाता है। कि जब कोई भी ऐसा एयरक्राफ्ट जो किस स्पीड से चल रहा हो, सुपरसोनिक की स्पीड से गति कर रहा हो। सुपरसोनिक क्या था? सुपरसोनिक यानी कि मैक नंबर एक से लेकर पांच के बीच में वह चलता है। तो जब सुपरसोनिक की स्पीड से कोई एयरक्राफ्ट चलता है तो उसके पीछे आगे बढ़ने के साथ साथ पीछे ये कॉनिकल यानी कोण के जैसी, शंकु जैसे कहते हैं, ऐसी कुछ ये डिस्टरबेंस, हलचल यानी कुछ साउंड वेव्स छोड़ता जाता है।
अब एयरक्राफ्ट आगे बढ़ता जाएगा, जैसे यहाँ पर आप देखोगे पहले जरा से हिस्से में ये sound wave निकली थी, अब धीरे धीरे ये आगे अपना स्प्रेड होती जा रही है ज़्यादा बड़े एरिया में, है ना। तो ये बड़े एरिया में जो है ये कंटिन्यूअस स्प्रेड होती रहती है, फैलती रहती है। यही जो wave हैं जब किसी व्यक्ति के पास पहुंचती है, यानी ये इनमें क्या होता है, इनमें बहुत ज़्यादा ऊर्जा होती है, है ना। और ये ऊर्जा जब किसी के कानों तक पहुंचती है, किसी बिल्डिंग से टकराती है, तो धमाके की आवाज़ सुनाई देती है। तो इसी को हम बोलते हैं प्रघाती तरंग। तो ये सुपरसोनिक की वजह से ये सब घटनाएं होती हैं। क्लियर है ये? तो sound से संबंधित जो पॉइंट है वो आपको क्या याद रखना है, ध्वनि का एक तो व्यतिकरण याद रखना है, एक विवर्तन याद रखना है, अनुनाद याद रखना है, रेजोनेंस, इको sound यानी प्रतिध्वनि, और डॉपलर इफेक्ट याद रखना है, डॉपलर प्रभाव। ये पांच छह पॉइंट मुख्य परीक्षा में आएगा तो, या कोई हमारे डेली लाइफ के सम, उनसे जुड़ा हुआ क्वेश्चन आ सकता है। बाकी चीजें हमें ध्वनि में जो याद रखनी थी कि ऑडिबल wave जो रहती है बीस से बीस हजार के बीच में होती है। बीस से कम वाले को हम इंफ्रासोनिक बोलते हैं, बीस हजार से ज़्यादा वाले को अल्ट्रासोनिक बोल देते हैं। फिर एम्पलीट्यूड, फ्रिक्वेंसी और गुणता, ये चीज़ें जो लाउडनेस और इन सब पर निर्भर करती हैं। इससे ज़्यादा इसमें नहीं बनना चाहिए, इतना सफिशिएंट है। फिर बनने को तो अब जैसे म्यूजिकल स्केल होती है, सारे गामा पा धानी, है ना, तो उसके भी ये सब उसमें पूछ लेते हैं आईआईटी वगैरह में। हमारे PSC में या व्यापम में, पटवारी में, उसमें इन सब स्केल की वैल्यू नहीं पूछी जाती है। तो ये क्लियर है। अब इससे संबंधित कुछ पॉइंट रहेंगे, मतलब कुछ क्वेश्चंस रहेंगे, तो कल ध्वनि से संबंधित कुछ पचास ऑब्जेक्टिव उसकी प्रैक्टिस कर लेंगे, और उसके बाद फिर हम स्टार्ट करेंगे इस पर लाइट। जब लाइट कंप्लीट हो जाएगा तो उसके पचास ऑब्जेक्टिव देख लेंगे, जिससे साथ ही साथ में जब हम थ्योरी पढ़ रहे हैं तो थ्योरी से जुड़ा हुआ वो ऑब्जेक्टिव वाला पोर्शन भी पढ़ लें। और साइंस में बेनिफिट यही रहता है कि मेंस को लेकर के भी हमें ज़्यादा परेशान नहीं होना, ऐसा ही लिखना है, उसमें कोई लैंग्वेज नहीं होती है, जैसे फैक्ट है उसी को बताना होता है। ओके, तो ये यहीं तक, कल।